तो अगर आप शाका हारी है तो ये आपके लिए प्रोटीन का एक अच्छा सोर्स है राजमा के अंदर उच्छ रक्तिचाप को कम करने के गुड़ भी पाए जाते हैं क्योंकि इसके अंदर सॉलिबल फाइबर, पोटेशियम और मैगनीशियम होता है जो रक्तिचाप को कंट्रोल करने में मदद करता है और क्योंकि इसमें फाइबर पाया जाता है तो लंबे समय तक भूक नहीं लगती जिससे आपके वेट को कंट्रोल करने में भी मदद मिल सकती है इसलिए आप रोज एक बॉल राजमा जरूर खाएं बता दें कि राजमा में कॉंपलेक्स कार्बो हाइडरेट की बड़ी मात्रा होने के चलते ब्लड में कोलेस्ट्रोल का स्तर कम होता है लेकिन ये आपको जरूर पता होगा कि किसी भी चीज के ज़ादा सेवन से आपको नुकसान पहुँच सकता है और ऐसा ही कुछ राजमा के साथ भी है जादा राजमा खाने से शरीर में फाइबर की मात्रा बहुत बढ़ जाती है जिससे पाचन तंत्र में गड़ बढ़ी आ जाती है इसलिए आप इसे दिन में एक बार ही खाएं और बहुत जादा पोर्शन न लें अगर इसे खाने के बाद आपको पेट दर्द और पेट में गैस जैसी समस्या हो रही है तो इससे ये पता चल सकता है कि आपने इसे जादा खा लिया वैसे कई लोगों को इसे डाइजेस्ट करने में समय भी लगता है तो अगर आप भी राजमा खाने के शौकीन हैं तो इसे रोज जरूर खा सकते हैं लेकिन अपना पोर्शन सही रखें